नमस्कार, और सबसे पहले तो आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। I hope कि आप सभी की दिवाली एकदम खुशियों से भरी रहे और एकदम खुशखुशाल रहे, ठीक है। और हम बात करेंगे आज Kerala Blasters versus Odisha FC. और उससे पहले तो कल जो आपने देखा कि पूरा देश हमारा, मतलब पूरा देश क्या, जितने भी भारतीय हमारे पूरे विश्व में जहाँ जहाँ रहते हैं, एकदम क्रिकेट के रंग में रंग चुके थे, क्योंकि हमारी टीम ने बहुत ही खास विक्ट्री जो है अर्जित करी पाकिस्तान के खिलाफ। और किंग कोहली जो है हमारे एकदम टॉप फॉर्म में चले गए थे। तो अभी आप में से कई हो सकता है बोलेंगे अरे क्रिकेट की बात क्यों कर रहे हैं। देखिए हमारा देश का खेल, कोई भी खेल खेले हम तो सबके सपोर्ट करते हैं। तो चलिए, वो तो वैसे कोई बहुत नई बात नहीं है, वो तो होते रहता है। तो हम बात करेंगे Kerala Blasters versus Odisha FC.
So before we start, I want to show you OneFootball app. Here you can get all updates related to world football. You can watch live matches here, and in case you miss, you can also watch highlights. Also, you can pick your favorite team and push notification button on, so you will get all latest updates of your team. And also you can pick your favorite players to know about their current and previous performances. So download OneFootball app, get the link in the description.
तो ये जो मैच था, ये मैच भी खतरनाक ही था। मतलब कि मैंने इसमें, मतलब मुझे तो ये मैच बीच बीच में थोड़ा थोड़ा बोरिंग भी लगा था, मतलब दिल से बताऊं तो बीच में मतलब मैच थोड़ा सा बोरिंग भी हुआ था, लेकिन रोमांच भरा किसने? Odisha एफसी ने। Odisha एफसी ने इस मैच में जान डाल दी। और देखिए मैच की बात करें तो मैच जो था, मतलब कि बॉल पोजीशन के हिसाब से बोलेंगे तो दोनों टीम ने लगभग सेम ही खेला, क्योंकि बॉल पोजीशन एक्चुअली चल ही नहीं रहा था, क्योंकि दोनों टीम के बाद थोड़ी थोड़ी देर तक बॉल रह रही थी और and to end action type की चीज़ें हो रही थी। और मिडफील्ड में बॉल होल्ड होना ये बहुत ही हमको देखने को नहीं मिला, क्योंकि दोनों टीम्स के पास जब भी बॉल आ रही थी बस अटैक पे ही जा रहे थे, क्योंकि गोल चाहिए थे और जो कि हो नहीं रहे थे। और Odisha एफसी ने बहुत शुरू में ही गोल मार दिया था एक्चुअली में। तो, तो मैं ये क्लियरली बोलूँगा कि रेफरी जो था एकदम, है ना, एकदम कतई जहर रेफरिंग करी उसने, मतलब दिमाग से बाहर जाके। वो जो पहला गोल मारा था ना अपने जेरी ने, वो एक्चुअली में गोल था। आप देख सकते थे प्रभु सुखन ने उस बॉल को अपने पास नहीं थी, उसके पास नहीं थी वो बॉल, वो एक हाथ से ग्रिप करने की कोशिश कर रहे थे और बॉल नहीं थी उनके कंट्रोल में, और उस पर जेरी ने उस पर मार दिया था, वो गोल था। लेकिन वही है कि अपने पास वीएआर तो है नहीं कि वो करके बाद में दे देंगे, तो एक्चुअली में गोल था। तो Odisha एफसी वाले बिल्कुल, आप जो भी फैन है Odisha एफसी का, उसको गोल मान सकते हैं, ठीक है। लेकिन वो गोल कहीं ना कहीं हुआ नहीं, तो जिसकी वजह से Odisha एफसी को थोड़ी सी निराशा मिली। और उसके बाद जो गोल मारा है अपनी Kerala Blasters ने, वो गोल बड़ा शानदार मारा है, ठीक है। मतलब उसमें आप देखिए हरमनजोत खाबरा जो थे, कहाँ से उनने पोजीशनिंग ली, मतलब वो ना मार्किंग थी, एकदम पीछे खड़े थे, एकदम छुप के, और कहाँ से उन्होंने एक सिग्नल दिया, उधर से लूना ने एक मस्त सा डाला बॉल और एक शानदार फिनिश उस पर। और आप ये भी कह सकते हैं कि Kerala Blasters स्टार्टिंग से ही थोड़ा सा हाई प्रेसिंग पे जा रही थी, तो उड़ीसा को थोड़ी सी डिफिकल्टीज हो रही थी, मतलब शुरू शुरू में, लेकिन बाद में फिर सेट हो गई थी उड़ीसा भी और Kerala Blasters भी सेट हो गई थी। दोनों फिर आपसी सामंजस्य के साथ खेलने लगे कि चलो भैया तुम थोड़ा मैं थोड़ा, खेलते खेलते चलते हैं, जो गोल मारेगा जीतेगा, ठीक है। और फिर उसके बाद फर्स्ट हाफ में तो आप देख ही सकते थे, फर्स्ट हाफ एक्चुअली मैं बोलूँ ना तो मुझे उतना खास मज़ा आ नहीं रहा था। मज़ा मुझे आया खास एकदम लास्ट लास्ट के एंडिंग मोमेंट्स में, है ना। जैसे जब Odisha का गोल हुआ, मतलब Odisha का गोल हुआ, वहां से मुझे थोड़ा मजा ज्यादा आने लगा। मतलब इसका मतलब ये नहीं बोल रहा कि मैं Kerala Blasters का फैन नहीं हूँ, देखिए मैं तो न्यूट्रल हूँ, मैं दोनों टीम के गोल पे खुश होने वाला बंदा हूँ, क्योंकि भैया हमारी टीम तो है ही नहीं isl में ना, हमारे इधर से, तो बस ऐसे ही है। और वो गोल कहीं ना कहीं मैच के लिए भी बहुत जरूरी था, मैच के रोमांच को वापस लाने के लिए। तो वहां पर फिर से मतलब जेरी को ही मिला एक वो, वहां पर आप बोल सकते कि वहां पर आप बोल सकते हैं थोड़ी सी डिफेंसिव मिस्टेक आप बोल सकते हैं Kerala Blasters की, कि मतलब वहां पर एक सांबा स्टाइल में उन्होंने टर्न किया, एक सूट मारा और प्रभु सुखन उसको सेव नहीं कर पाए, और फिर क्लियरेंस पे जा रहे थे डिफेंडर Kerala Blasters के, लेकिन जेरी वहीं पर एकदम खड़े ही थे ना, उन्होंने मार दिया वहीं पे। तो वो जो गोल मिला उसके बाद मैच का रोमांच असली आया। क्यों? क्योंकि वन वन हुआ, क्योंकि दोनों टीम्स को चाहिए था विनिंग गोल। तो अब चालू हुआ असली खेल और उसमें मजा आना चालू हुआ, क्योंकि वहां पर आप देख सकते थे कि फिर Odisha FC जो कहीं ना कहीं भारी पड़ने लगी। और फिर जो पेड्रो थे, पेड्रो ने तो भैया पूरा खेल ही खल्लास कर दिया। वो गोल जो हुआ है, मतलब अमरिंदर सिंह का असिस्ट, ठीक है, तो अमरिंदर सिंह ने क्या असिस्ट दिया इतना लॉन्ग, और उसके बाद उस पर रिसीव आप बोलेंगे फर्स्ट टच क्या शानदार लिया पेड्रो ने, और उसमें फिनिशिंग जो करी है भैया एकदम उछल गया सीट से। और Odisha FC के फैंस तो एकदम पागल ही हो गए होंगे, एकदम बौरा गए होंगे, क्योंकि वो गोल एक तो ऐसे मोमेंट पे हुआ है और इतना क्लास गोल मारा है भैया, मतलब मजा आ गया वो गोल देख के। और वहां पर कहीं ना कहीं Kerala Blasters की उम्मीद जो थी वो लगभग खत्म के जैसी, क्योंकि बहुत एंडिंग एंडिंग हो गया, लेकिन फिर भी Kerala Blasters कोशिश कर रही थी गोल करने की, लेकिन हुआ नहीं। अब देखिए इस मैच में मुझे ऐसा लगता है कि Kerala Blasters जो थी, एक तो वो स्टार्टिंग से हाई प्रेसिंग पे जा रही थी, लेकिन उनकी जो मिड लाइन थी, मिड लाइन जो थी वो उस तरीके से वर्क नहीं कर पाई, जैसे सहल नहीं चल पाए, जैक्सन उतना यूज में नहीं आ पाए, और अपने जो पुटिया है तो पुटिया का भी यूज जो एक एक्चुअल मिडफील्डर के जैसा होता है, एक्चुअली आप दूसरे गेम्स देखते होंगे तो उस जैसा मतलब कि Odisha FC के अगेंस्ट वो गेम चल नहीं पाया। वरना थोड़ा सा और हमको पेनिट्रेटिव पासेस बोल दें या एड्रियन लूना के साथ अच्छा कॉम्बिनेशन जमता मिडफील्डर्स का, और बेहतर गेम प्ले हम देख सकते थे। तो मतलब वो जो बीच में बोरिंग गेम प्ले हुआ था ना, वो इसी वजह से हुआ था। क्यों? क्योंकि मिडफील्ड से गेम बन नहीं रहा था। गेम बन रहा था कहाँ से? या तो विंग से बन रहा था या फिर एकदम काउंटर जा रहे थे या लॉन्ग बॉल डल रही थी। तो इस वजह से जो गेम का जो एक वो रोमांच होता है ना, वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा मिठास उसकी कम रही। क्योंकि असली गेम में मजा कब आता है, जब एकदम थ्रू बॉल्स डल रही है, मिड से गेम अच्छा बिल्डअप हो रहा है, इस टाइप का जब गेम प्ले आता है तब हमको है ना एज अ फैन वो देखने का मजा आता है। तो वो कहीं ना कहीं, और मैं कुल मिला के बात बताऊं, अभी isl पता नहीं आप इससे मतलब एग्री करेंगे कि नहीं, एक नंबर का बोरिंग चल रहा है isl, बहुत बोरिंग। मतलब पिछले अभी एक दो मैच डे की अगर बात करें तो बहुत बोरिंग isl हो रहा है। तो I hope कि थोड़ा सा वो क्वालिटी, मतलब क्वालिटी तो नहीं बोलेंगे, लेकिन थोड़ा सा वो जो उत्साह वाला गेम प्ले होता है ना, कि थोड़ा सा गेम सही हो, जैसे बिल्डअप हो उसमें, काउंटर्स अच्छे हो, कुछ सेट पीसेस आए और पेनिट्रेटिव पासेस डले, तो इस तरीके से जो चीज़ें देखने को मिलना चाहिए वो एक्चुअली में मिल नहीं रही है। मतलब अभी ऐसा एकदम ऐसा हबड़ दबड़ वाला चल रहा है कि इधर से मार दी, गोल हो गया तो हो गया, काउंटर बना लिया, वो भी जैसे तैसे है ना घुस घुसा के हो गया। तो इस टाइप का चल रहा है ना, इस वजह से वो रोमांच जो है ना कहीं ना कहीं कम हो रहा है। मतलब मुझे ऐसा लग रहा है, हो सकता है आपको ओपिनियन कुछ और हो तो वो आप जरूर कमेंट में लिख के बता दीजिएगा। तो देखिए इस तरह की कुछ कहानी रही। और Odisha FC की बात करें तो Odisha FC का भी सेम वैसी रहा, मतलब मुरीसियो उतना यूज़ नहीं हो पाया, क्योंकि मुरीसियो जो एक ऐसे की प्लेयर उनके हैं जो अक्सर गोल वोल वगैरह मारते हैं, तो उनका यूज़ सही से मतलब हो नहीं पाया। तो ये बात अच्छी भी रही कि जैसे मुरीसियो ने नहीं मारा तो जेरी ने मार दिया है ना, फिर पेड्रो ने मार दिया। और बाकी क्लास क्लास में प्रभुसुखन गिल ने गलती करी थी कि डी के बाहर ही उन्होंने बॉल पकड़ ली। मतलब इतना गलत कोई कैसे हो सकता है, मतलब आपको दिख रहा है कि मैं डी के बाहर बॉल पकड़ रहा हूं, नहीं पकड़ना चाहिए, और उन्होंने पकड़ ली और उसके बाद वो क्लेम कर रहे कि मैंने अंदर पकड़ी। तो ऐसी गलतियां तो नहीं करना चाहिए भैया, इतने प्रोफेशनल गोलकीपर हैं। तो बाकी ठीक है, ऐसी गलतियां तो होती रहती है, ऐसी गलतियां तो करते तभी तो गोल मिलते हैं। तो मैच वगैरह ओवरऑल मैच देखेंगे तो Odisha FC के फैंस के लिए तो बड़ा अच्छा मैच रहा, क्योंकि विन करा उन्होंने और डिजर्व भी करते थे विन करना, क्योंकि भैया एक गोल उनको पहले मिला था जो दिया नहीं रेफरी ने, तो उस हिसाब से तो मैं बोलूंगा कि डिजर्व करते थे। और Kerala Blasters ने भी काफ़ी कोशिशें करी, कई बार कितने बार उनके पोस्ट से बॉल टकराई है <laughs> वो तो एक अलग ही चीज़ है एड्रियन लूना की कि भैया कहीं से मारते किधर से भी, और वो पोस्ट से टकरा टकरा के बचे उनके। तो ठीक है, बाकी आप बताइए आपने कितना एंजॉय किया मैच को और आपने किस प्लेयर के गेम को एंजॉय किया। देखिए मुझे तो भैया हीरो ऑफ द मैच जो रहे थे ना पेड्रो, उनका वो जो क्लास गोल क्लास उनका टच, उसका ही मैं मतलब वो देख के उतना मज़ा आ गया। बाकी मतलब मैच का उतना एंजॉयमेंट जो होना चाहिए उतना नहीं आया, क्योंकि वो जो मैंने बात बोली कि बिल्डअप प्ले और ये सब चीज़ें नहीं देखने को मिलती है तो, और अच्छे काउंटर्स ये नहीं देखने को मिलते तो उतना खास मज़ा आता नहीं है। I hope कि वो चीज़ थोड़ी सी इंप्रूव हो अगले मैचेस में। तो मैच तो अभी थोड़े दिन बाद है, तो आप बताइए आपने कितना एंजॉय किया मैच को और जो भी आप कह सकते हैं इस मैच से रिलेटेड। और एक बार फिर से सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आप जो भी कहना चाहें जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।